भगवान विष्णु ने उस पर्वत शिखर को हाथ से पकड़कर देवताओं के बीच में खड़े हो स्वयं भी समुद्र का मंथन करने लगे। इस प्रकार से एक हजार वर्ष बीतने पर उस क्षीर सागर से आयुर्वेदमय धर्मात्मा पुरुष प्रकट हुए। उस धर्मात्मा आयुर्वेदमय पुरुष के एक हाथ में दंड था और दूसरे हाथ में कमंडलू था। उनका नाम धन्वंतरी था। उनके प्रकट होने के बाद सागर से सुंदर कांति वाली बहुत सी अप्सराएं प्रकट हुईं। हे नरश्रेष्ठ श्री राम, समुद्र मंथन करने से ही जल अप से जो रस से वह सुंदर स्त्रियां उत्पन्न हुई थी, इसलिए उनका नाम अप्सरा है। हे काकुत्स्थ श्री राम, उन सुंदर कांति वाली अप्सराओं की संख्या साठ करोड़ थी और जो उनकी परिचारिकाएं थी उनकी तो गणना भी नहीं हो सकती, क्योंकि वह असंख्य थी। वह सब अप्सराएं समस्त देवता और दानव कोई भी अपनी पत्नी के रूप में ग्रहण नहीं कर सके, इसलिए उन सभी अप्सराओं को सामान्य साधारण मानी गई।